हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? I hope सब ठीक होंगे। आज हम बात करते हैं क्रेसुला ओवाटा के बारे में। फ्रेंड्स, इसको लोकल नर्सरी में गोलम के नाम से भी जाना जाता है और इसको फिंगर जेट भी बोलता है। फिंगर जेट इसीलिए बोलता है कि इसके लीव्स फिंगर के तरह होता है, इसीलिए इसको फिंगर जेट के नाम से भी जाना जाता है। और इसके केयरिंग के बारे में आज हम बात करते हैं और इसके प्रोपोगेशन कब करना है, बेस्ट टाइम कब होता है और इसके मिक्सर के बारे में बात करेंगे और वाटरिंग के बारे में भी आज हम बात करते हैं। फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल में फर्स्ट टाइम हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए। स्टार्ट करते हैं। और नंबर वन में आप लीव्स के थ्रू भी आप प्रोपोगेशन कर सकते हो और इसके ब्रांचेस के थ्रू भी प्रोपोगेशन कर सकते हो। प्रोपोगेशन के बेस्ट टाइम होता है फरवरी टू अगस्त, क्योंकि समर सीजन में ये ग्रोइंग के टाइम होता है इसका। और उसके आप फरवरी टू अगस्त के अंदर अंदर आप प्रोपोगेशन करने के लिए सोच रहे हैं तो ये बेस्ट टाइम होता है और आपके ये रूट जल्दी डेवलप होता है। और इसके मिक्सर के बारे में बात करूँगी मैं। इसके लिए लीफ कंपोस्ट बेस्ट होता है। आप वर्मी कंपोस्ट भी ऐड कर सकते हो और रिवर सैंड भी ऐड कर सकते हो। और वाटरिंग के बारे में बात करूँ तो फ्रेंड्स, वाटरिंग इसको कम पसंद होता है क्योंकि ये ऑलरेडी इसके लीव्स में मॉइस्चर ऑब्जर्व करके रखा है। और इसके समर के टाइम पे आप इसको ऊपर के लेयर आप देख के दे सकते हो। आपको लग रहा है सूखा सूखा फील हो रहा है तो आप हफ्ते में तीन बार दे सकते हो। और इसके विंटर के टाइम पे बोलूँ तो आप हफ-, हफ्ते के हफ्ते में एक बार दे सकते हो। और ज़्यादा दिया तो फ्रेंड्स ये ख़राब हो जाता है। और इसके विंटर के बात करूँ तो फ्रेंड्स आप इसको डायरेक्ट सन में रख दीजिए, ये बहुत अच्छा कलर हो जाता है। इसमें रेड रेड हो जा हो जाता है। जैसे यहाँ पे रेड रेड आप देख रहे हो, ऐसे उसके भी ऊपर पर रेड रेड हो जाता है, देखने में बड़ा सुंदर हो जाता है। और फ्रेंड्स आप लोगों को मैं दिखाती हूँ लीव्स के थ्रू कैसे प्रोपोगेशन करना है। मैं इसको ब्रांचेस के थ्रू नहीं करना चाहती हूँ क्योंकि मुझे तोड़ने का दिल नहीं कर रहा है। ये मेरा छोटा सा प्लांट है, इसीलिए लीव्स मेरे ऑलरेडी गिरा हुआ है, इसके थ्रू मैं करके आप लोगों को दिखाती हूँ।
और मैंने मिक्सचर रेडी करके रखा है फ्रेंड्स, देख सकते हो। मैं सब प्लांट में एक ही मिक्सचर बनाती हूँ, लीफ कंपोस्ट लगाती हूँ और वर्मी कंपोस्ट और रिवर सैंड ऐड करती हूँ। मैं यही सब प्लांट में मिक्सचर बनाती हूँ। देख सकते हो आप कैसे करना है। आ, मेरे ऑलरेडी लीव्स गिर के है, गिरा है, यही लगाऊंगी। और आपको यहाँ से तोड़ के लगना है तो आपको मैच्योर लेना है और ये मैच्योर ही आपके रूट डेवलप होता है, नहीं तो नहीं होता है। और दिखाती हूँ, ऐसे लीव्स लेना है फ्रेंड्स और यहाँ पे लगा के दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। थोड़ा प्रेस कर देना है आपको और यहाँ के थ्रू आपके, इसके थ्रू आपके रूट डेवलप हो जाता है। और फ्रेंड्स वन मंथ में इसके रूट डेवलप हो जाता है यहाँ, यहाँ से। तो मैं आपको इसके अपडेट दे दूँगी। और आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा, मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। और हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और टेक केयर, ओके बाय।